यह चीन से आई हुई लुई डिन है इन्हें भारत के ललखे से प्यार हुआ तो साथ समंदर पार वो भारत आ गई वज़ा है बहार के रहने वाले राजीव उनसे प्यार चीन में हुआ और शादे भारत आकर चीन की लुई अब बहार के खगड़िया की बहु बनी है लुई और राजीव की कहानी भी इनकी जूड़ी जितनी ही दल्चस्प है खगड़िया शहर के राजीव कुमार बीते 10 साल से चीन में रहते हैं वहाँ इनके परिवार का बिद्नस चलता है चीन के जिस उनिवासिटी से राजीव लैंग्वेल्ज लिट्रेचर एंड कल्चर स्टडी और चाइना में मास्टर डिग्री के लिए पढ़ाई कर रहे थे उसी उनिवासिटी से बीजिंग के रहने वाली लुई डेन बैचलर की डिगरी के लिए पढ़ाई कर रही थी इसे दोरान दोनों में प्यार हो गया फिर दोनों अपने अपने परिवार के लोगों को शादी के लिए मनाने लगें दोनों परिवार के सहमती के बाद दोनों ने हिंदू रीती रिवाज के साथ शादी कर ली एधर न्यू कपल ने मीडिया से कहा है कि शादी करके उन्हें काफी खुशी मिली है दुल्हन ने कहा है कि उन्हें बॉलिवूड की फिल्में बहुत अच्छी लगती है इसके साथ उन्होंने ये भी कहा कि उन्हें भारती तेवहार भी पसंद है जान पहचान तो पिछले नो से दस साल से है और हम सब फिर क्लोज कॉंटेक्ट में पिछले कुछ समय से आई हुए 2016 में एक बार आ चुकी है और 2019 में टूरिस्ट वीजा पर उस समय में आई थी और इस बार जो है ये वो फैमिली रियूनियन वाले जो गिया है इस पर यह अई है प्रॉपर साधी के जी परिवार को लोग भी आए मैं धन्यवाद करना चाहूंग आपने परिवार के अपने जितने भी रिलेटिव हैं हमारे हैं अब भारत में आई चीनी दुलहन और इनकी लव स्टोरी खूब सुर्ख्यों में बिहार में ये कोई पहली बार नहीं है जब विदेश की महिला का दिल इस तरह से किसी बिहारी बावु पर आया हो इसके पहले भी फ्रांस नेपाल परिस रशिया से कई लड़किया बिहार आकर हिंदूरीती रिवाद से शादी रजा चुकी है और अब एक बार फिर ममला सामने आया है जो खूब चर्चा में है ब्यूरो रिपोर्ट भारत तक झाल